Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I.
हम सबकी चाहत होती है कि हमारा घर बिल्कुल साफ, सुंदर, चमकता रहे और काम जो है हम आसानी से फटाफट कर सकें और अपनी दूसरी हॉबीज और पैशन के लिए टाइम निकाल सकें। लेकिन इन सारी चीज़ों के लिए ना आपको सुबह से शाम तक काम करने की ज़रूरत नहीं होती, बस घर को क्या रखना होता है बहुत ही ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड। अगर एक घर में सारा सामान अपनी फिक्स जगह पर सही तरीके से रखा होता है तो वहाँ काम करने का जो टाइम होता है ना वो जस्ट हाफ हो जाता है और और भी बहुत सारे फायदे होते हैं। लेकिन इन सब चीज़ों की शुरुआत कहाँ से करें, कैसे करें और किस तरह से मैं करती हूँ, तो इन सारी चीज़ों को समराइज किया है मैंने आज के वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। एक दिन में कभी भी कोई भी घर ऑर्गेनाइज नहीं हो सकता है, इसके लिए हमें थोड़ा सा पेशेंस रख के शुरुआत करनी होती है। आप शुरुआत कर सकते हैं एक कमरे से, एक जगह से, एक कोने से, या फिर शुरुआत कर सकते हैं ड्रॉर से, क्लोजेट से, अलमीरा से। ये बिल्कुल आपके ऊपर होता है और धीरे-धीरे करके हमें ये सारी चीज़ें संभालनी होती हैं। और जब हम ये छोटा-छोटा ऑर्गेनाइजेशन कर लेते हैं ना, तो हमारे पास अपने आप एक मोटिवेशन आ जाता है, जिससे कि हम आगे इस काम को रेगुलर करते हैं। क्योंकि ये ऐसा नहीं है कि एक बार में हमने ऑर्गेनाइजेशन कर दिया तो अब बिल्कुल वैसा ही चलता रहेगा, और इसके लिए ना इसीलिए एक रेगुलर हमें मोटिवेशन की ज़रूरत पड़ती है। तो शुरुआत करिए किसी भी तरह से जो आपके मनमाफिक हो घर को ऑर्गेनाइज करने की।
Full stop. Can't believe I live in your thoughts.
कुछ बहुत छोटी-छोटी सी चीज़ें होती हैं जिनको हम ऑर्गेनाइज करना भूल जाते हैं और जिसकी वजह से हमेशा हमें ऐसा लगता है कि घर पूरी तरीके से अभी हमारा सही नहीं है। और उस छोटी चीज़ों में से एक है हमारे शूज़, यानी कि जो भी हम डेली पहनते हैं उन सारे शूज़ को अगर हम सही से नहीं रखेंगे ना तो हमेशा वो फैले हुए दिखाई देते रहते हैं। तो यह है एक शू ऑर्गेनाइज़र और इसमें बहुत ही अच्छे तरीके से मैं अपने सारे जितने भी मेरे शूज़ होते हैं वो रखती हूँ। तो जो ये छोटे-छोटे से थैले होते हैं, बैग्स होते हैं, इनको आप ले लीजिए, जो भी शॉपिंग बैग्स होते हैं, और इस तरह से करके रखिए। ना तो कभी आपके शूज़ में या आपके फुटवेयर में कोई फंगस लगेगी और हमेशा अच्छी तरीके से वो रहेंगे। और इस ऑर्गेनाइज़र का साइज़ इतना बड़ा होता है कि आप इसे हैंग भी कर सकते हैं, रख भी सकते हैं।
I think about you all the time, morning, evening, and midnight.
Such
घर के कुछ सामान से हम ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं और मैंने बहुत सारे वीडियोस में आपको ये बनाने दिखाए हैं। जैसे ये एक पिलो कवर से मैंने ऑर्गेनाइज़र बनाया था जिसमें दो सेक्शन है जिसमें आप साड़ी, ब्लाउज़ बहुत अच्छी तरह से ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। बहुत आसानी से ये बन जाते हैं और इसी तरीके से एक जो ये था मेरे पास पुराना ब्लाउज़ पीस, उससे मैंने ये ऑर्गेनाइज़र बनाया था। इसमें जो है मैं अपने कोई भी पेपर्स वगैरह होते हैं वो रखती हूँ, बहुत आसानी से ये बन जाते हैं। और कई बार जो हमारे इस तरीके के बैग्स होते हैं जिसमें साड़ियाँ वगैरह आती हैं, कर्टेंस आते हैं, इनको भी आप संभाल के रखिए और इनको ऑर्गेनाइज़र की तरीके से यूज़ करिए, ये काफ़ी लंबे टाइम तक चलते हैं।
a wonderful delight.
जो छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं उनको सबसे ज़्यादा ऑर्गेनाइज करने की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि वो बहुत ही जल्दी हमारी वार्डरोब को, क्लोजेट को बिल्कुल ख़राब कर देती हैं। तो एक ये बहुत ही बढ़िया सा ब्लाउज़ ऑर्गेनाइज़र है जिसमें सारे ब्लाउजेस बहुत अच्छी तरीके से ऑर्गेनाइज हो जाते हैं। और बिल्कुल इसी तरीके से जो आपके सॉक्स होते हैं या अंडरगारमेंट्स होते हैं या और भी जो छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं उनके लिए ऑर्गेनाइज़र का यूज़ करिए। आप इसके लिए कोई भी कार्डबोर्ड बॉक्स का या किसी भी तरीके के ऑर्गेनाइज़र का यूज़ कर सकते हैं। ये जो ब्लाउज़ ऑर्गेनाइज़र है बहुत आसान है इसको भी घर पर बनाना, बड़े आराम से ये सिल जाएगा। और दूसरा इसमें काफ़ी सारे ब्लाउज़ पीस मेरे ब्लाउजेस आ गए हैं और ये इस तरह से मैं इनको किसी भी साइड में रख दूंगी तो इनको ना रखना, ऑर्गेनाइज करना बहुत आसान हो जाता है। इसको मैं आपको बनाना सिखा दूंगी, बहुत आराम से ये बन जाता है। और अगर आप अमेज़ॉन वगैरह पे सर्च करेंगे तो इस तरीके के ऑर्गेनाइज़र आपको आसानी से मिल जाएंगे।
Forgo, give up
सबसे ज़्यादा जो कंटेनर्स खाली होते हैं और वो होते हैं किचन में, जिसमें ग्लास के बहुत ही बढ़िया बढ़िया मतलब कंटेनर्स होते हैं, उनको यूज़ करिए। ये मेरी देखिए एक मसाले का सेक्शन है जिसमें मैंने बहुत तरीके की जो बॉटल्स हैं वो रख रखी हैं। और इसका रीज़न यह है कि जैसे कोई भी ग्लास बॉटल, जो छोटी बॉटल होती हैं वो खाली होती हैं, तो उनको मैं यहाँ पे रख देती हूँ और इस तरह से मेरे सारे मसाले जो हैं बहुत बढ़िया तरह से ऑर्गेनाइज रहते हैं। और एक चीज़ और मैं बताऊँगी, जैसे कोई भी सीजनल चीज़ आती है तो मुझे उसका अचार डालने का मन करता है, तो ये मैंने एक अचार मसाला बना रखा है जिसे किसी भी सब्जी में, फल में मिला के हम उसका अचार बना सकते हैं। लेकिन मैंने इस पे ना लिख रखा है जिससे कि जब कभी भी ये मेरे सामने पड़ता है ना, जब कभी भी मैं इस सेक्शन को ओपन करती हूँ तो मेरा मन करता है चलो थोड़ा सा अचार डाल लेते हैं। बिल्कुल एक प्रैक्टिकल चीज़ मैं आपको बता रही हूँ, यानी कोई भी चीज़ को अगर आप लेबल करके रखेंगे, उस पर नाम लिख के रखेंगे ना, तो वो आपके बहुत काम आती है और आप बहुत सारी चीज़ें बना लेते हैं। बहुत सारे स्टिकर्स आते हैं लेबलिंग के लिए, इस तरह के स्टिकर जो होते हैं इनके साथ एक पेन आता है, इसको यूज़ करिए। देखिए इस तरह से मैंने अपने ये स्पाइस ऑर्गेनाइज़र को भी इसी से ऑर्गेनाइज कर रखा है। तो लेबलिंग की ना अपनी एक इम्पॉर्टेंस है।
everything that I own.
Yeah,
ये हैं कुछ ताज़े फूल और इनको फ्रेश रखने के लिए ज़रूरत पड़ेगी पानी की। थोड़ा सा ठंडा पानी रखती हूँ और इसमें एक मेरे पास बड़ा अच्छा सा पाउडर है वो डाल के रखती हूँ तो ये फूल ताज़े रहते हैं। लेकिन इनकी पहली ज़रूरत पानी है। बिल्कुल उसी तरीके से अगर आप अपने घर को सुंदर देखना चाहते हैं, क्लीन देखना चाहते हैं, तो आपको ऑर्गेनाइजेशन पे फोकस करना ही होगा। ऐसा फर्नीचर खरीदिए खासकर लिविंग एरिया में जिसमें कुछ आ, मतलब ड्रॉर्स हों या कुछ सामान रखने का स्टोरेज हो, उससे आपका जो लिविंग एरिया है, मेन एरिया है, वो फैला हुआ दिखाई नहीं देता है। तो जब कभी भी आप लिविंग एरिया के फर्नीचर में इन्वेस्ट करें तो हमेशा ध्यान रखिए कि उसमें कुछ स्टोरेज स्पेस हो। और हमेशा एक चीज़ और ध्यान रखिए, क्लीनिंग पे अगर आपको फोकस करना है ना तो ऑर्गेनाइजेशन पहली चीज़ है और इसकी भी हमें रेगुलर आदत डालनी पड़ती है। ऐसा कभी नहीं हो सकता कि कोई भी चीज़ अगर हमने एक बार संभाल ली तो वो हमेशा संभली हुई रहेगी। हमेशा हमें उसके ऊपर अपने एफर्ट्स डालने पड़ते हैं। और देखिए ये है एक डेजलो का कारपेट क्लीनर, मतलब बहुत ही बढ़िया है। पानी में इसे मैं मिलाती हूँ और इससे मैं अपने जितने भी सोफ़ा वगैरह होते हैं उन्हें क्लीन करती हूँ। लेकिन देखिए इसके लिए भी रेगुलर हमें मेहनत करनी पड़ती है ना। एक बार ऐसा तो नहीं कि मैंने इस फैब्रिक को एक बार क्लीन कर दिया तो हमेशा ही ये साफ बना रहेगा। बिल्कुल इसी तरीके से ऑर्गेनाइजेशन के लिए भी आपको एक इस तरीके की आदत बनानी पड़ती है कि उस पर आपको रेगुलर एफर्ट्स देने पड़ते हैं।
Give it all up now just to
अगर मैं बात करूं हैंगिंग स्टोरेज की ना, तो ये बहुत ही बढ़िया होते हैं। आप अपनी क्लोजेट के डोर पे इस तरीके के हैंगर्स हुए या कुछ हैंगिंग इस तरीके के ऑर्गेनाइजर हुए उन्हें हैंग कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा इनको ना टेप से सील कर दीजिए वरना ये बहुत ज़्यादा गिरते हैं।
be with you somehow. Unexpected love was found.
कई बार ऐसा होता है कि हमने कोई ऑर्गेनाइज़र किसी पर्टिकुलर स्पेस के लिए ख़रीदा और वहाँ पे जब उसने काम नहीं किया तो हम उसे छोड़ देते हैं या कहीं रख देते हैं। तो ऐसा नहीं होता कि कोई ऑर्गेनाइज़र एक जगह के लिए बना हुआ होता है, आप उसे बहुत अलग-अलग तरीकों से बहुत अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने एक ट्रे खरीदी थी जिसमें थोड़ा सा स्पेस था, जिसमें कटलरी वगैरह रख लें। मेरे बिल्कुल भी काम नहीं आई क्योंकि बहुत छोटी थी, तो इसे शुरुआत से ही मैंने अपने ड्रेसिंग एरिया में रख रखा है। और किचन की कुछ पुरानी ट्रेज हुए, कटलरी होल्डर्स हुए, ये सारे जो हैं आपके वैनिटी एरिया में बहुत अच्छा यूज़ आते हैं। तो इन सारी चीज़ों को मैं इसी तरीके से यहाँ पे रख लेती हूँ।
You're the rose in
अक्सर हम शौक़ में बहुत सारी चीज़ें खरीद तो लेते हैं लेकिन उनका यूज़ नहीं कर पाते और उसका सबसे बड़ा कारण होता है कि हम उसका जो रख रखाव होता है वो सही तरीके से नहीं करते हैं, यानी उसे सही जगह पे नहीं रखते हैं। ये एक बहुत ही बढ़िया कैलस रिमूवर है पैरों की डेड स्किन निकालने के लिए, मेरे ये काफ़ी काम आता है, बहुत अच्छा आइटम है। अब इसके साथ ना एक इसका एक छोटा सा बैग आया था और ये हैंगिंग बैग टाइप का था, इसमें इसका सारा सामान रहता है, इसके अलग अलग तरीके के अटैचमेंट्स रहते हैं। तो इसको मैं अपने बाथरूम में हैंग करके रखती हूँ।
और ये ना चार्ज होना इसे करना पड़ता है, तो इसकी केबल इसी के इसी में रहती है। तो इसे इस तरह से मैंने रख रखा है कि जब कभी भी मुझे ऐसा लगता है वीक में एक बार कि मुझे अपने पैर साफ़ करने हैं तो मैं इसको ले लेती हूँ, उठा लेती हूँ, क्योंकि बिल्कुल ऐसी जगह रखा है जो मेरे लिए बहुत ज़्यादा एक्सेसिबल है। तो चीज़ों को हमें रखना इस तरह से पड़ता है कि हम उनका ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सकें।
A garden, and it shows
कई बार ऐसा होता है कि हम कोई चीज़ देखते हैं और ख़रीद लेते हैं, लेकिन हमें हमेशा उसका एक रिव्यू पढ़ना चाहिए। देखिए, ये एक मैंने हैंगर लिया था, ये काफ़ी पहले लिया था, दो तीन साल पहले, और इसमें ना काफ़ी सारी चीज़ें आप एक बार में हैंग कर सकते हैं। कई सारे सेक्शंस हैं, जैसे मैंने इसमें ना शानू की सारी जीन्स वगैरह हैंग करी थी, छोटे से स्पेस में ये आ जाता है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं निकला। अब या तो इसकी क्वालिटी पुअर थी, मुझे नहीं पता, लेकिन हाँ रिव्यू में थोड़ा सा ऐसा था कि ये शायद हैवी मतलब कपड़ों को नहीं ले सकता है, ये बहुत हल्के कपड़े हम इसमें हैंग कर सकते हैं। तो कोई भी बहुत मतलब ऐसी चीज़ जो आपको देखते ही संग पसंद आए उसे एक बार में बिल्कुल भी नहीं खरीदिए। और दूसरी चीज़ यह है कि जब हम इन चीज़ों को ले लेते हैं और इनका यूज़ हम प्रॉपर करते हैं, घर ऑर्गेनाइज रहता है, तो जो उसका स्ट्रेस होता है ना घर का, वो काफ़ी कम हो जाता है। कई बार मैं अपनी बहन से बोलती हूँ कि घर ना हल्का हल्का लगता है। क्यों हल्का लगता है? घर का वेट तो उतना ही है, लेकिन उसमें जब सामान सही तरीके से रखा रहता है ना, तो घर क्या हमारा दिमाग भी काफ़ी हल्का रहता है, हमें चीज़ों को लेके स्ट्रेस नहीं होता। अगर हमें कहीं जाना होता है तो हमें बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता कि घर का सामान ख़राब होगा, और हाँ, हम खुश रहते हैं। और आज मैंने नया सूट पहना है।
if I'm honest.
डीक्लटरिंग एक ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर तो आप मुझे जितना चाहो मैं उसके उतने एडवांटेजेस बता सकती हूँ। विंटर्स में शानू आया था, उसकी सारी जीन्स मैंने अलग निकाल दी और इसके साथ साथ सारा सामान मैं रेगुलर टाइम पे, रेगुलर इंटरवल्स में डीक्लटर करती रहती हूँ। और इसी के साथ जब डीक्लटर होता है ना तो बहुत सारा वेस्ट सामान भी निकलता है, जिसको कि अगर हम ऑर्गेनाइज़र की तरीके से यूज़ करना चाहें ना तो वो बहुत काम आते हैं। कुछ इस तरीके के कार्डबोर्ड बॉक्सेस हुए या प्लास्टिक बॉक्सेस हुए, उनको पेंट करके, लेबलिंग करके बहुत सारे कामों में मैं अक्सर यूज़ करती हूँ। और इसके ऊपर तो मैंने कितने ही सारे वीडियोस ऑलरेडी बना रखे हैं। और बिल्कुल इसी तरीके से जो ट्रेज़ वगैरह होती हैं या मैं कोई डीआईवाई बना रही होती हूँ ना, तो उन्हीं ट्रेस के ऊपर कुछ भी मिरर्स वगैरह लगा के वो यूज़ कर लेती हूँ। किचन के कुछ पुराने बर्तनों का जगह जगह यूज़ कर लेती हूँ। तो इस तरह से क्या होता है, घर में सारी चीज़ें अपनी जगह बिल्कुल व्यवस्थित रहती हैं, यानी ऑर्गेनाइज़र खरीदना ही हमेशा एक सोल्यूशन नहीं होता है।
You're the leaves
हमेशा एक चीज़ और ध्यान रखिए, हमें जब कभी भी अपना घर को ऑर्गेनाइज करना है तो उसका एक रूटीन ज़रूर बनाना है।
इसके ऊपर फोकस करिए, टाइम मैनेजमेंट के ऊपर, और रेगुलर इंटरवल्स पे क्लीनिंग करना, ऑर्गेनाइजेशन करना बहुत ज़रूरी है। ये सारी चीज़ें बहुत बड़ा बोझ ना बने, इसलिए इनका एक रूटीन बनाइए और हमेशा थोड़ी-थोड़ी जगह की, अ, मतलब जो सफाई और ऑर्गेनाइजेशन है ज़रूर करिए। और हाँ, किचन में जो है ना ट्रांसपेरेंट स्टोरेज जार्स का यूज़ करिए। अक्सर ऐसा होता है जो इस तरह के जार्स होते हैं ना जो ट्रांसपेरेंट नहीं होते हैं, उनमें जो हम सामान रखते हैं उसकी आदत पड़ जाती है तो हम उसे लेते रहते हैं, लेकिन जब कभी भी हम उसे बदलते हैं ना तो हमें थोड़ा ढूंढना पड़ता है। इसलिए ट्रांसपेरेंट स्टोरेज जार्स का ही किचन में यूज़ करिए। और इसी के साथ साथ बहुत जगह ऐसी होती हैं जहाँ बहुत सामान होता है, तो जो कम यूज़ होने वाला सामान है हमेशा उसे पीछे की तरफ रखिए, ऐसी ड्रॉर्स में रखिए जिन्हें आप ज़्यादा नहीं खोलते हो। तो बिल्कुल इसी तरीके से मैं किचन में भी यही करती हूँ, क्योंकि किचन में सबसे ज़्यादा सामान होता है, तो जो कम यूज़ होने वाला सामान होता है वो मेरी ऐसी शेल्फ्स और ड्रॉर्स में रहता है जिन्हें मैं बहुत ज़्यादा नहीं खोलती हूँ। तो ये केवल किचन में नहीं, मतलब में ही नहीं, बहुत सारी जगह ये वाला रूल फॉलो करती हूँ मैं।
Mid August.
और जब कभी भी ग्रोसरी रखनी होती है तो उसके लिए जो बचे हुआ सामान होता है उसको मैं जिपलॉक बैग में रखने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि वो दिखाई देता है और जगह कम लेता है। और इसी के साथ साथ एक जैसा सामान एक जगह रखना आपकी ऑर्गेनाइजेशन को बहुत ही पावरफुल बना देता है। अगर हम इस तरह से करते हैं तो ये सामान बहुत आसानी से हमें मिल जाता है। और जब कभी भी आप सामान को रखें तो ऐसी जगह पे रखें जहाँ पे आप जो है स्टैक बना सकें, कुछ ऐसे ऑर्गेनाइज़र हों जैसे कि वॉल पे शेल्फ लगा दी, कुछ बिन्स का यूज़ कर लिया या कुछ इस तरीके के ऑर्गेनाइज़र का यूज़ किया जो स्पेस सेविंग होते हैं। मेरी जो ग्रॉसरी वाली अलमीरा है उसमें ज़्यादातर मैं इसी तरीके के ऑर्गेनाइज़र का यूज़ करती हूँ, या फिर बड़ी बास्केट का यूज़ करिए। मेरे घर की लगभग हर क्लोजेट में इस तरीके की बड़ी बास्केट रखी हुई है जिसमें बहुत सारे कपड़े आ जाते हैं और मेरी जो अलमीराज हैं वो बिल्कुल भी नहीं फैलती हैं। तो कुछ छोटी-छोटी चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए और उन्हीं में से एक है पेपर का मैनेजमेंट। हमारे बहुत सारे डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शंस होते हैं, सामान के बिल होते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स होते हैं जिनको कि मैं इस तरीके की फाइल्स में रखती हूँ। ऐसी मेरे पास करीब सात आठ फाइल्स हैं, किसी किसी दिन एक बार ज़रूर आपको बताऊंगी। और एक बहुत अच्छी चीज़ है और वो है ये इस तरीके का बैग। ये एक्चुअली पेपर्स को ऑर्गेनाइज करने के लिए ही है और इसमें एक लॉक भी लग जाता है। काफ़ी सारा स्पेस इसमें रहता है जिसमें आप अपने इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स रख सकते हैं। ये एक अच्छी चीज़ है। या फिर फाइल्स को रखिए, वो सबसे अच्छी होती हैं। तो किसी दिन मैं आपके साथ ये सारी चीज़ें शेयर करूंगी, लेकिन हाँ, अपने इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स का और पेपर का ऑर्गेनाइजेशन करना बिल्कुल भी मत भूलिए।
And I've come out here to say,
एक चीज़ और जो घर में बहुत बुरी लगती है और वो होते हैं फैले हुए तार, यानी केबल्स हुई, वायर्स हुए। तो इन सबको ऑर्गेनाइज करने के लिए मैंने कई बार आपको डीआईवाई भी बताए हैं या फिर आप इसे ख़रीद भी सकते हैं। बहुत अच्छी तरीके की चीज़ें आजकल आती हैं। और एक चीज़ और, आजकल लगभग हर चीज़ ऐसी आती है जो रिचार्जेबल होती है और उसके छोटे-छोटे वायर्स हुए, प्लग्स हुए, मतलब इतनी ढेर सारी हो जाती हैं कि उनको रखना या उनको अच्छी तरीके से रखना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो इसी तरीके से एक मेरे पास ये ऑर्गेनाइज़र है, बहुत पुराना है, मतलब कई साल हो गए हैं इसको। इसमें छोटी बड़ी हर तरीके की केबल्स रहती हैं। जैसे मेरे पास तो बहुत सारी मेरी कैमरे की, बैटरी की और बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स की केबल्स हो जाती हैं, सब इसमें बहुत अच्छी तरह से रखी हुई होती हैं। तो बच्चों को भी जब कभी भी ज़रूरत पड़ती है वो इसी बैग में से निकाल लेते हैं। ये एक बड़ी ही अच्छी चीज़ है, बड़ा ही अच्छा ऑर्गेनाइज़र है।
That I love you.
और एक चीज़ और जो घर में बहुत ज़्यादा जो घर को <laughs> मतलब गंदा दिखाते हैं और वो होते हैं कपड़े। तो कभी भी अगर आपका मन नहीं हो जैसे कपड़ों को आयरन करने का, रखने का, फोल्ड करने का, तो इसके लिए ना एक कोई भी खाली बिन अपने रूम में रखिए। अब जैसे मुझे ये कपड़े अभी मतलब प्रेस नहीं करने हैं तो मैंने इसमें भर के रख दिए हैं। इसके अलावा जो फैले हुए बच्चों के टॉयज़ होते हैं, कोई भी सामान होता है या ऑनलाइन मैं कुछ मंगवाया तो मैं इसी तरीके के बिन्स में या स्टोरेज की जो बास्केट्स है ना उन्हीं में भर के रख देती हूँ। और एक चीज़ और है, बहुत सारा सामान ऐसा होता है जिसे हम बहुत कम यूज़ करते हैं, तो कई बार मन करता है कि इसको हटा दें, डिक्लटर कर दें। जैसे देखिए ये कुछ चूड़ियाँ हैं, बहुत ही कम ऐसा होता है साल में जब मैं इनको पहनती हूँ, लेकिन इनको ऑर्गेनाइज करना भी ज़रूरी होता है क्योंकि इनकी अपनी इंपॉर्टेंस है। तो बहुत सारा सामान ऐसा है जो आप कम यूज़ करते हैं, तो बिल्कुल उसी तरीके से उसको ऑर्गेनाइज करिए। जैसे ये एक हैंगर है, बहुत ही बढ़िया निकला, अभी रिसेंटली मैंने इसे परचेस किया था। इसमें बहुत सारी चूड़ियाँ मेरी अच्छी तरीके से आ जाती हैं। तो इस तरीके की चीज़ों को ऑर्गेनाइज करने के लिए आप छोटे-मोटे जो भी आपके पास खाली सामान हो ना, उसका यूज़ करिए।
Ooh, ooh, you, ooh.
इस तरह से कर सकते हैं हम अपने घर को बिल्कुल बढ़िया तरीके से ऑर्गेनाइज। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो, कैसा लगा ज़रूर बताना और पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करना मत भूलना। तो फिर मिलेंगे एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए okay friends, thank you and bye bye.